Welcome to next exam 8 PM by Akarshak academy. Online class आपके पास मैं अनुभवराज लेकर आए हूं आज आपके लिए भू राजस्व विभाग में जो अमीन, कानूनगो और एएसओ की रिक्रूटमेंट चल रहा है उससे संबंधित स्किल प्रोग्राम, जिसमें हम लोग आज पूरी क्लास में देखेंगे प्रशासनिक संरचना एवं परिचय। इन प्रशासनिक संरचना किसे कहते हैं और क्यों जरूरी है और कैसे वर्क करता है, पूरी डिटेल से हम लोग देखेंगे। तो आप अपने स्क्रीन पर कुछ देख रहे हैं कि आपकी डिपार्टमेंट और भू भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय के द्वारा ये रिक्रूटमेंट कराई जा रही है और काम भी इसी के तहत करेंगे। हम लोग फोकस करेंगे यहीं पर। बहुत सारा चीज है लेकिन चीजों को जान लेना बहुत जरूरी होता है। राज्य स्तर पर प्रशासनिक संरचना, इतनी बड़ी डिपार्टमेंट है, पूरे स्टेट को कैसे मॉनिटरिंग किया जाए, उसके कौन-कौन से जिम्मेवार व्यक्ति होंगे, रिस्पॉन्सिबिलिटी किनकी होगी, वो सारी डिस्ट्रीब्यूट किया गया सरकार के द्वारा, और वो कैसे वर्क करता है और कहां कैसी सुनवाई होगा, सारी चीजों को हम लोग समझेंगे। तो सबसे पहला व्यक्ति यदि सबसे टॉप का कहेंगे, सबसे ऊपर जो बैठा व्यक्ति इस डिपार्टमेंट का है वो है मंत्री राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग। इनके जस्ट नीचे का जो पर्सन है उनका नाम प्रधान सचिव होता है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी या एडिशनल चीफ सेक्रेटरी का पद है एसीएस, जो ब्रजेश मल्होत्रा साहब आपके यहाँ भी वर्तमान बिहार में कार्यरत हैं, वो एसीएस के पोस्ट हैं, वो चीफ सेक्रेटरी लेवल के जस्ट पदाधिकारी हैं, इसलिए उन्हें एसीएस कहा जाता है, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी। लेकिन यहाँ प्रधान सचिव का टर्म है तो प्रधान सचिव के रूप में अभी वही चार्ज में है, उन्हीं को मिला हुआ है। जस्ट इसके नीचे का जो पोस्ट होगा वो सचिव सेक्रेटरी का पोस्ट होगा, और इसके बाद कुछ अलग स्ट्रक्चर हैं जो हम लोग देखेंगे। ये तीन चीजें। अब इस डिपार्टमेंट में तीन तरह का चीज है तो हम लोग बहुत महत्वपूर्ण देख लें। सचिव के बाद का जो स्ट्रक्चर है हमारा राज्य स्तरीय कमेटी में, वो है यहाँ बड़ा विशेष सचिव, नेक्स्ट अपर सचिव, नेक्स्ट आप देखेंगे संयुक्त सचिव, और नेक्स्ट देखेंगे आप उप सचिव, उसके नीचे होता है अवर सचिव। तो ये सचिव लेवल का सबसे नीचे का पद होता है अंडर सेक्रेटरी, अवर सचिव। इससे जस्ट ऊपर होता है डिप्टी सचिव, डिप्टी सेक्रेटरी, उप सचिव, उसके ऊपर होता है ज्वाइंट सेक्रेटरी, संयुक्त सचिव, उसके जस्ट ऊपर होता है एडिशनल सेक्रेटरी, अपर सचिव, और उसके जस्ट स्पेशल सेक्रेटरी हैं, उनको बोलते हैं हम लोग विशेष सचिव। इसके बाद यहां तक टॉप हो गया। अब इसके दो अलग-अलग चीजें हैं, राज्य संपादक, गैजेटियर और निदेशालय। आपकी जो रिक्रूटमेंट होना है, आप जो जॉब करोगे, आप जो जॉब करोगे उसमें आर्यन, मैं इंग्लिश में भी साथ-साथ बोलते जा रहा हूं, आप जो जॉब करोगे तो इसमें आपको निदेशालय के तहत ये आपकी पोस्ट है और निदेशालय ही मॉनिटरिंग करेंगे। तो आपके लिए जो ये निदेशालय होगा वो कौन-कौन सा है इसको देखेंगे। निदेशालय जो इस डिपार्टमेंट के तहत हैं वो तीन हैं। निदेशालय इस डिपार्टमेंट के तहत हैं वो तीन हैं।
शायद रोहित कुमार फुल स्क्रीन नहीं दिख रहा है सर, चलिए हम कोशिश करेंगे कि फुल स्क्रीन भी दिखे। और नीचे आपका कट रहा होगा अवर सचिव, तो आप लोग अपने कॉपी में भी लिख लेना अंडर सेक्रेटरी अवर सचिव। तो निदेशालय में तीन निदेशालय हैं, तीन निदेशालय में निदेशक चकबंदी, निदेशक भू अभिलेख एवं परिमाप, जहां से आपकी रिक्रूटमेंट निकाली गई है, और नेक्स्ट है निदेशक भू अर्जन। तो हम लोग आज ये देखेंगे निदेशक भू अभिलेख एवं परिमाप के बारे में डिटेल, और इस दोनों के स्ट्रक्चर के बारे में भी हम लोग डिटेल आज जान लेंगे। तो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे क्षेत्रीय स्तर पर राजस्व प्रशासन की प्रशासनिक संगठन। अब सरकार ने तो डिपार्टमेंट बनाया, चीजें चालू किया, ये रेवेन्यू कहा जाता है इसको, राजस्व डिपार्टमेंट कहा जाता है। तो राजस्व अर्न करने के लिए तो उसकी और स्ट्रक्चर होगा। ये तो राज्य कमेटी में इन्होंने स्तार, विस्तार किया अपने संगठन को, या कहें तो अपनी प्रशासनिक संरचना को, स्ट्रक्चर को। लेकिन अब जिला स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर कैसे मॉनिटरिंग हो, और वहां से रैयतों के माध्यम से जो जमींदार हैं, जमीन जिनके पास हैं, जो इसके अधिभारी हैं, उनसे हमें रेंट कैसे प्राप्त हो, उनकी समस्या कैसे सॉर्ट हो, तो ये क्षेत्रीय स्तर पर भी प्रशासनिक संरचना इन्होंने तैयार किया, एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर को इन्होंने बनाया। तो ये अब हम लोग देखते हैं कि इस पर होता है प्रमंडल आयुक्त। प्रमंडल आयुक्त जो कमिश्नरी आप लोग सुने होंगे टर्म, जहां कमिश्नर बैठते हैं, उस एक कमिश्नरी के अंदर कई जिला होता है। मैं आगे क्लास में भी बताऊंगा कि कैसे कमिश्नरी को डिफाइन करेंगे और कौन से कमिश्नरी में कितने जिला हैं, ये सारी चीजें मैं नेक्स्ट क्लास जो आगे की क्लास चलते रहेगा उसमें भी मैं बताऊंगा। तो ये हो गए प्रमंडल आयुक्त जो कमिश्नर होते हैं एक कमिश्नरी में, ये पूरा इनके अंदर चार पांच छह जिला, नौ नौ जिला भी है। उसके बाद जिला समाहर्ता, इनके जस्ट नीचे का पोस्ट होगा जिला समाहर्ता। जिला समाहर्ता in the sense district magistrate जिन्हें आप कहते हैं, समाहर्ता के इंग्लिश होता है कलेक्ट्रेट, तो कलेक्टर भी कहते हैं, डिस्ट्रिक्ट या कलेक्टर कहते हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कहते हैं, तो वही जिला समाहर्ता है। तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो हैं ये हो गया। नेक्स्ट हम देखेंगे अपर समाहर्ता, एडिशनल कलेक्टर इनको कहते हैं, अपर समाहर्ता एडिशनल कलेक्टर। नेक्स्ट आप देखेंगे अनुमंडल पदाधिकारी या भू सुधार उपसमाहर्ता, ये एसडीओ जो अनुमंडल में अनुमंडलाधिकारी होते हैं वो उपसमाहर्ता के भी पद होता है उनका, और भू से संबंधित कोई भी मामला होता है ये उनकी मॉनिटरिंग में होता है, कंट्रोल होता है, और कंप्लेन जो भी होता है आप सॉर्ट आउट करते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे अंचल अधिकारी, ये सबसे भू संबंधित विवाद मामला से जुड़ा हुआ बात को सुनने वाला अधिकारी नीचे से, तो ये बॉटम से लेकर के आप टॉप तक की चीजों को क्षेत्रीय स्तर पर आप देख लिए कि अंचलाधिकारी जो कि ब्लॉक स्तर पर, प्रखंड आप सुने होंगे, प्रखंड में बैठते हैं अंचलाधिकारी, जो आरडीओ की जस्ट नीचे का पोस्ट है।
तो सर्किल ऑफिसर इनको बोलते हैं इंग्लिश में, सर्किल ऑफिसर, अंचलाधिकारी को इंग्लिश में बोलते हैं सर्किल ऑफिसर। तो सबसे पहला यदि कोई रैयत है, किन्हीं कोई प्रॉब्लम है, कोई जमीन वाले हैं, उनकी समस्या होगी, उनकी समस्या कौन सॉर्ट करेंगे, तो ये पहला व्यक्ति हैं, इन तक आप कंप्लेन अपना दर्ज करते हैं अंचलाधिकारी के पास। और फिर उसके बाद यदि यहाँ सॉर्ट नहीं होता है तो अपनी समस्या लेकर अनुमंडल अनुमंडल पदाधिकारी या भू भू सुधार उपसंहर्ता के यहाँ आप जाते हैं। इसी तरह का स्ट्रक्चर बना हुआ है, यहाँ तक पहुंचेंगे, यहाँ तक समस्या का निदान नहीं हुआ तो राज्य स्तरीय जो हमारा बना हुआ संरचना है उस पर हम अपना लेकर के समस्या को जाएंगे। तो ये क्षेत्रीय स्तर पर हो गया। अब हम थोड़ा सा देखेंगे राज्य न्यायालय का गठन। अब स्वाभाविक है कि भूमि विवाद बहुत ज्यादा है, भूमि विवाद जब ज्यादा है, आप देख रहे हैं कि बगल में ही मेरा जमीन है, मेरे चाचा का जमीन है, मेरे और भी अंकल जो हैं उनकी जमीन है, उसमें कुछ हुआ कि इधर के इधर हो गया या इधर का इधर धर लिया गया। कहते गांव में एकदम ठेठ भाषा में समझना कि मेरा चाचा जो है ना जमीन आधे कट्ठा रख लिया, इसकी समस्या का निदान कौन करेगा? या ये मामला जब चलेगा तो न्यायालय में यदि जाता जाता है, टाइटल सूट आप लोग टर्म सुने होंगे कि भाई ये टाइटल सूट चल रहा है, चाचा ने हमारे कर दिया कि ये जमीन यहाँ तक मेरा था और इन्होंने हमें अधिग्रहण करके और इन्होंने कहा कि ये मेरा है। तो ये पूरी न्यायालय का यस सोल्जर नोट्स भी हम कोशिश करेंगे उपलब्ध करा देने के लिए, पूरा स्ट्रक्चर का जो भी चीजें होगा एप्लीकेशन पर भी होगा, सारा चीजें एप्लीकेशन से बाहर नहीं होगा। क्लासेज हो सकता है कि यूट्यूब पर भी जाए, लेकिन कोई जरूरी नहीं है, लेकिन आपके नोट्स वगैरह जो भी चीजें हैं वो आपके क्लासरूम में ही होगा। सो, ये जो राजस्व न्यायालय का गठन हुआ, इसमें क्या है, प्रशासनिक एवं राजस्व संबंधित कार्यों के संपादन में उत्पन्न विवादों का निपटारा हेतु एक राजस्व न्यायालय की गठन किया गया। उसका भी एक स्ट्रक्चर होगा, उस स्ट्रक्चर को हम लोग देखेंगे। पहला ये है बोर्ड ऑफ रेवेन्यू राजस्व परिषद, ये सबसे टॉप का न्यायालय हो गया, ये जो न्यायालय है हमारा सबसे टॉप का। उसके बाद का आयुक्त का न्यायालय, जो हमने अभी बताया आपकी कमिश्नरी में जो कमिश्नर बैठते हैं उनका भी पावर है ये न्यायालय लगाने के लिए और समस्या को सुनने के लिए। उसके बाद समाहर्ता का न्यायालय, जो हमने बताया आपको कि जिला अधिकारी, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जिसे कहते हैं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जिसे कहते हैं, डीएम कहते हैं, वो उनका एक न्यायालय होगा। उसके बाद जस्ट नीचे उनके अपर समाहर्ता का न्यायालय वहां भी बना दिया गया। उसके बाद अनुमंडल पदाधिकारी का न्यायालय या भू सुधार उप समाहर्ता का न्यायालय, ये जहां वो पद था उसके लिए न्यायालय भी बना दिया गया सुनवाई के लिए। और छठा सबसे लास्ट जो है अंचल अधिकारी का न्यायालय। ये जो छह स्ट्रक्चर जुडिशियरी की बनाई गई भूमि संबंधित मामलों की सुनवाई के लिए, कि मान लीजिए आप मलगुजारी दे रहे हैं, मलगुजारी टर्म्स हैं जो कि हम लोग रेंट देते हैं।
रेंट सरकार को देते हैं, जमीन की जो होल्डिंग हमारे पास है उसके रेंट पे करते हैं सरकार को। ये सब चीज भी हम बहुत बताएंगे कि रेंट क्या है, मलगुजारी क्या है, जमीन का प्रकार क्या है, वो सारी चीज बताएंगे, किस जमीन का क्या रेंट है, क्या उसकी पैमाइश है, वो सारा चीज हम लोग क्लास में देखेंगे। सो इस न्यायालय के तहत सबसे पहला न्यायालय, आपने कोई विवाद हुआ तो अपने ब्लॉक स्तर पर, अपने गांव से नियर सपोर्ट जो शहर है वहां एक प्रखंड है, हर जगह आप जाइएगा तो एक ब्लॉक स्तर पर वहां अंचलाधिकारी बैठते हैं, उनकी कोर्ट लगता है भूमि संबंधित न्यायालय में। उनकी सुनवाई से यदि आप संतुष्ट नहीं है, चाहे उनके जो न्याय ऑर्डर आया उससे संतुष्ट नहीं है, तो जस्ट इसके ऊपर अनुमंडल पदाधिकारी लेवल पर जो न्यायालय है वहां आप अपनी बातों को रख सकेंगे। इसके ऊपर अपर समाहर्ता के न्यायालय है, वहां अपनी बातों को रख सकेंगे। उसके ऊपर जो है समाहर्ता का न्यायालय है वहां रखेंगे। उसके ऊपर मतलब ये बॉटम से लेकर टॉप तक आपकी सुनवाई की व्यवस्था की गई है। फाइनली यदि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू राजस्व परिषद की न्याय आपको नहीं मिलता है तो आप कोर्ट मूव कर सकेंगे, civil court, high court, district court, sorry civil court जो अनुमंडल में है, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है या फिर हाई कोर्ट है। ये प्रक्रिया है जो जमीन संबंधित विवाद कोई उत्पन्न होता है वैसी कंडीशन में आप इन जगहों पर चीजों को रख सकते हैं। तो ये सब सारे चीजें हैं जहां से आप स्क्रीन से उतार भी सकेंगे आप नोट्स के ख्याल से। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं भू एवं भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय प्रशासनिक संरचना, जिसके तहत आप ज्वाइन करेंगे। आपकी पोजीशन क्या है? बहुत बच्चों का क्वेश्चन था कि अमीन का असर क्या स्टेटस है, क्या कुछ है, तो बहुत बच्चों का था, तो हमने हमें लगा कि इसको और अच्छा से बताना चाहिए बच्चों का। तो ये निदेशक भू अभिलेख एवं परिमाप, इसके तहत जो होंगे एक डायरेक्टर होंगे। ये मैंने बताया आपको कि निदेशालय है, इस निदेशालय को नियंत्रण करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए हेड सुप्रीमो बॉस जो होंगे वो क्या होंगे, वो निदेशक मतलब डायरेक्टर होंगे भू अभिलेख एवं परिमाप का। नेक्स्ट आप देखेंगे इसके सहायक निदेशक होंगे, असिस्टेंट डायरेक्टर भी होंगे। नेक्स्ट देखेंगे निदेशालय नियंत्रणाधीन कार्यालय। अब इसके कुछ कार्यालय होंगे, डायरेक्टरेट का तो कार्यालय, वो डायरेक्ट डायरेक्टरेट मुख्यालय बैठ रहा है पटना में और पूरे बिहार की अड़तीसों जिला को कैसे मॉनिटरिंग कर पाएगा वहां ब्लॉक लेवल तक। तो उन्होंने ब्लॉक लेवल तक अपनी स्ट्रक्चर को तैयार किया, उसी में आज इतनी बड़ी संख्या में अमीन की आवश्यकता है जिसे आप काम करने जा रहे हैं। तो अब देखेंगे हम लोग निदेशालय के नियंत्रणाधीन कार्यालय क्या क्या हैं। क्षेत्रीय कार्यालय और दूसरा है बिहार सर्वेक्षण कार्यालय गुलजार बाग। ये जो बिहार सर्वेक्षण कार्यालय गुलजार बाग है, जहां से पूरे बिहार प्रदेश के हर गांव, कस्बे, शहर का मैप प्रिंट होता है। यहां जहां की प्रिंट यदि मैप नहीं है, नक्शा नहीं है, तो आप यहां से आकर अपनी नक्शा को प्रिंट करवा सकते हैं। तीन चार इंफॉर्मेशन आपके पास होना चाहिए, थाना नंबर, खाता नंबर, खसरा नंबर, या मौजा जो होता है, ये सब जानकारी आपको होना चाहिए, तौजी नंबर, ये सब इंफॉर्मेशन यदि हैं तो आपको यहाँ से प्रिंट हो जाएगा। इसकी भी जानकारी हम डिटेल देंगे कि मैप में क्या क्या इंफॉर्मेशन होने के बाद आपको अपने एरिया का मैप देख पाएंगे या निकाल पाएंगे या जान पाएंगे। जब हम लोग मैप स्टडी करेंगे वहाँ इन सारी चीज़ों को हम लोग पढ़ेंगे डिटेल से कि थाना नंबर क्या होता है, तौजी नंबर क्या होता है, खसरा नंबर क्या होता है, खाता नंबर क्या होता है, रकबा क्या होता है, लैंड का एरिया क्या होता है, लैंड का टाइप क्या होता है और कैसे उसको हम समझेंगे, तो सारा चीज़। रंजीत, आपकी प्रश्न बहुत अजीब हैं। आ, सर क्या अमीन का पोस्ट बिक भी सकता है, कोई खरीद भी नहीं सकता है? कृपया कर इसकी चिंता नहीं करिए, कोई खरीद नहीं सकता। हाँ, डिग्री खरीद के ज्वाइन कर सकता है, लेकिन सिलेक्शन प्रोसेस में इन चीज़ें के संभव नहीं है। आ, किसने बताया कि जो उस विभाग में लगा है वो अपने आदमी को लगाएगा पहले? एंड वेरी सॉरी, सब गलत इंफॉर्मेशन, इन बातों को ख्याल नहीं करें। हम लोग जो क्लास कर रहे हैं प्लीज इस पर फोकस करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इस स्ट्रक्चर को नहीं समझ पाएंगे ना तो आप ड्यूटी आवर में बहुत परेशान हो जाएंगे। आपको पता ही नहीं चलेगा कि इस पत्र का जवाब किस पदाधिकारी को देना है और कहां देना है। मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं Introduction क्लास में, ये ये इस पर बारीकियों से चीजों को समझें कि कहां से क्या समस्या आप सॉर्ट कर पाएंगे। प्यारे बच्चे, फिर मैं आपकी बातों को मैं सुनूंगा। सो प्लीज, बंदोबस्त पदाधिकारी जब क्षेत्रीय कार्यालय होंगे तो ये बंदोबस्त पदाधिकारी का एक पद जो है जिला स्तर पर इकलौता है। जस्ट कहें कि आपके डिपार्टमेंट का एक पैरेलल लेवल का ये डीएम है। जैसे जिला में आप सुनते हैं कि डीएम साहब के एक ही पद होता है, तो ये जो आपके निदेशालय है भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय, उसमें जो बंदोबस्त पदाधिकारी का पोस्ट है पूरे एक जिला में एक ही है। नेक्स्ट आप देखेंगे इसके जस्ट नीचे है प्रभारी पदाधिकारी। एक अपने सहयोग के लिए, जिस तरह आपने देखा कि डायरेक्टर साहब और सहायक डायरेक्टर जो रखे हैं, असिस्टेंट निदेशक जो डायरेक्टर हैं उन्होंने साथ में रखा कि काम बहुत सारा है तो उसकी जरूरी है। एक प्रभारी पदाधिकारी इन्होंने साथ में रखा कि मेरी अनुपस्थिति, मेरे अब्सेंस में भी किसी प्रकार की कार्य जो है बाधित नहीं हो, क्योंकि पूरी जिला का लोड इनके पास है, एक सपोर्टिव ये होंगे। तो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे जस्ट सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी। सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी की पद ब्लॉक स्तर पर है। अभी जो सर्वे की काम चल रहा है पूरे बिहार में बीस जिलाओं में, तो शिविर एक ब्लॉक में दो या तीन या एक करके बनाया गया है। अभी जो आप लोग ज्वाइन करने जा रहे हैं सरकार की यह महत्वाकांक्षी योजना के तहत है और इसमें यह निर्णय लिया गया कि हर ब्लॉक में एक ही शिविर होगा, तो बंदोबस्त पदाधिकारी एक होंगे। जरूरत लगने पर दो शिविर बनाया जाएगा तो दो होंगे, वो शिविर का दूसरे शिविर का दूसरे पदाधिकारी होंगे सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी, और आपके अलग होंगे। तो यदि दो बनता है शिविर तब, यदि एक ही शिविर है तो ऐसे कंडीशन में एक सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी होंगे जो कि ब्लॉक लेवल पर होगा। नेक्स्ट देखेंगे, जस्ट इनके नीचे आते हैं कानूनगो।
कानूनगो साहब भी एक ही होंगे अभी वर्तमान निर्णय के अकॉर्डिंग। पहले जो था एक शिविर में दो कानूनगो साहब थे, लेकिन अभी वर्तमान जो नई आप लोग ज्वाइन करेंगे उसमें लाया गया है रूल कि एक शिविर में एक ही कानूनगो होंगे, एक बंदोबस्त पदाधिकारी होंगे। और अब आखिरी नंबर आता है आपका जो कि अमीन का पद है, जो कि अमीन का पद है। अमीन सर्वे डिपार्टमेंट का रीढ़ है, अमीन सर्वे डिपार्टमेंट का कह सकते हैं टेक्नोलॉजी की भाषा में फाउंडेशन है, नींव है। इनके आधार से जो किए गए कार्य हैं, इनके द्वारा जो लिया गया निर्णय है, एक लिखित रूप से कानून है जो डिसाइड कर देंगे साइट पे जा करके, जमीन पे खड़ा होकर के और मेजरमेंट कर देंगे, वो रैयत को मानना होगा। यदि कोई त्रुटि होगा तो ऊपर की पदाधिकारी है, कंप्लेन आएगा, फिर संशोधित होगा, लेकिन इनकी कोशिश होता है। अमीन, अमीन शब्द ही जो है फारसी शब्द है और ये इसका मतलब होता है कि एक ईमानदार व्यक्ति, न्याय करने वाला व्यक्ति, न्यायकर्ता जो हमारे बीच खड़ा है और इनके द्वारा किए गए न्याय हमें जस्टिस मिलेगा। तो आप लोग कितना ईमानदारी से काम करेंगे जाने के बाद, ये आप पर निर्भर करता है। सो, राहुल इंग्लिश में भी ट्रांसलेट करके नोट्स देखिए सर प्लीज़। हम लोग कोशिश करेंगे इंग्लिश में भी ट्रांसलेट कर दें नोट्स को, लेकिन एक्चुअल बेटा इसमें क्या है ना कि बहुत सारा जब आप जॉब में जाओगे राहुल ना, तो इंग्लिश में काम नहीं कर पाओगे। बिहार में जो भी है आपको यहाँ हिंदी सीखनी मजबूरी हो जाएगी। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि मैं पढ़ाऊंगा नहीं, मैं लिख के दे दूंगा, लेकिन वहाँ इंग्लिश टर्म आप ऑफिशियल वर्क में नहीं यूज कर पाएंगे। पूरी चिट्ठी आप देखेंगे कि डायरेक्टर लेवल का भी किसी व्हाट्सएप ग्रुप में भी देखेंगे तो कहीं भी चिट्ठी में एक शब्द भी इंग्लिश का यूज नहीं होता है। आपको इन टेक्निकल टर्म को जानना होगा। इसके नेक्स्ट क्लास के बाद इसकी जो अगली क्लास होगा हम आपके टेक्निकल शब्दावली पर लेकर के आएंगे। उन सब शब्दावली को आपको जानना होगा जहां उपयोग करेंगे आप कार्य स्थल पर। तो इन चीज़ों को मजबूरी है कि आपको सब चीज़ों को समझना हो, इसलिए हमने प्रीफर किया कि सारी चीज़ों को हम लोग लाएं। तो अमीन जो है हमारे ये सर्वेक्षण कार्यों का एक बैकबोन कह सकते हैं, रीढ़ है, या सिविल की भाषा में कहें हमारी ये फाउंडेशन है जिस पर पूरी स्ट्रक्चर खड़ा है। और आपके द्वारा लिए गए निर्णय हर किसी को इस तरह कुछ कुछ बताते रहें। Thank you Rahul. सो ये हमारा अमीन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट एक पद है, जिम्मेवार भरा, जिम्मेवारियों से भरा हुआ। आप सोचिए कि दो फैमिली के बीच, दो भाइयों के बीच, दो परिवार के बीच, दो धर्म, दो मजहब के लोगों के बीच की जो जमीनी विवाद हैं, उसे जिम्मेवारी आपको मिला है न्याय करने का। तो ये कह सकते हैं कि जस्टिस का सबसे बॉटम पोजीशन भी कहें जब आपका अमीन से शुरू होता है। जितनी फौजदारी मुकदमा और क्रिमिनल मामला जो आप सुनते हैं वो जमीन विवादित बहुत ज्यादा।
मालूम चला कि चाचा को चाचा ने मार दिया, भाई को भाई ने मार दिया, ये जमीन से संबंधित मामलों पर। और वहां आपको खड़ा होकर के काफी चैलेंजिंग भरा जॉब है। ये जॉब आपके लिए इतनी चैलेंज भरा है कि जब आप वर्क स्थल पर जाएंगे, जब वहां पहुंचेंगे वर्क प्लेस पर, तब लगेगा कि यार इतनी जिम्मेवारी से भरा हुआ है। एक से एक बड़े बड़े लोग आएंगे, आ, कहें तो आ, बड़े जमींदार कहें, बहुत तरह के रंगदार कहें, रंगबाज जो गांव में शब्द हैं वो हैं, कोई कट्टा पिस्टल वाला लेकर के आ जाएंगे, बोलेंगे अमीन साहब इधर से नहीं इधर से मेरा खाता खोल दीजिए और खसरा खोल दीजिए, जमीन मेरा यहाँ से नहीं यहाँ से है, और आप वहां कर देंगे तो मुश्किल हो जाएगी। वहां आपकी साहस की भी जरूरत है, हिम्मत की भी जरूरत है, अपने डिपार्टमेंट के पदाधिकारियों को साथ लेने की जरूरत है और समाज में चीजों को अवेयरनेस करने की जरूरत है कि नहीं, हमारे पास जो डेटाज उपलब्ध हैं उसमें आपकी जमीन एक एकड़ नहीं हाफ एकड़ जमीन है, हमें एक एकड़ मत करने कहिए, ये दिक्कतें आ जाएगा और मेरी ये पावर नहीं दी गई है कि हम आपकी जमीन के एरिया को, रकबा को बढ़ा देंगे। सो प्लीज, इतनी साहस भरी, इतनी जिम्मेवारी भरी वर्क है कि आप सोच नहीं सकते। तो प्यारे बच्चे, आप लोगों की सभी को शुभकामना, जिनको भी सिलेक्शन हो। आ, एक आर्यन का सर आप बोले बॉन्डवास कारी अब एक रहेंगे या कानूनगो एक? बंदोबस्त पदाधिकारी तो एक ही हैं, बंदोबस्त पदाधिकारी ये जिला में हैं। आप यहाँ जो आप सॉरी ये जो आप देख रहे हैं ये बंदोबस्त पदाधिकारी आपके डिस्ट्रिक्ट में है बेटा, ये इनकी एक पद है जिला लेवल का, और उनके साथ एक प्रभारी हैं, प्रभारी पदाधिकारी, वो भी जिला में ही बैठेंगे। लेकिन अब जो स्ट्रक्चर है डायरेक्ट आपका सर्वे के काम में, वो है प्रखंड लेवल का, जो ये हैं आपके सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी। ये इनकी शिविर यदि एक बनाई जाएगी तो एक ही रहेंगे ये, यदि किसी ब्लॉक में दो शिविर बनाए जाएंगे तो वो एक अलग होंगे और एक अलग होंगे, उनकी अलग अलग मौजा होगा, उनका अलग अलग जिम्मेवारी होगा। और कानूनगो भी एक, अभी कानूनगो दो दिए गए थे बीस जिला में, लेकिन अब जो आगे की प्रक्रिया लाई गई है, क्योंकि इतनी ज्यादा संख्या में एम्प्लॉय को हायर किया जा रहा है कि सर्वे जल्दी समाप्त हो। कुछ बच्चे हमसे प्रश्न पूछ रहे थे कि सर आ, सर्वे क्या एक साल में निकाल देगा, तो इनकी तीन साल बीत चुका है, इकतीस मार्च। सर हमको भी स्टॉप देगा क्या मिल लिख रहे हैं सुमन, सुमन आपकी बातों को समझ नहीं पा रहा हूं सुमन। तो सर हमको भी स्टाफ मिलेगा। अरे यस सुमन, आपके लिए भी एम्प्लॉय एक लिपिक जो दिया जा रहा है क्लर्क, वो आपकी ऑफिस का है, आपके डेटा सहयोग के लिए है। आप लोग के लिए भी एक एम्प्लॉय जो है वो आपके सहयोग के लिए हैं।
एक है सो सर अमीन कितना रहेगा एक डिस्ट्रिक्ट में? यस, तो मैं उसी पर आ रहा हूं। तो अमीन अमीन जो आप यहां आप देख रहे हैं, ये जो आपके अमीन का पोस्ट है, एक कानूनगो साहब के नीचे अभी जो वर्तमान ज्वाइनिंग हुई थी उसमें 10 अमीन साहब रखे गए थे। इस बार चांसेस हैं कि एक कानूनगो के अंदर 20 अमीन को रखे जाएंगे, संभावना ये बन रहा है, या उससे अधिक। मतलब एक ब्लॉक के अंदर जितना मौजा चार्ज दिया जाएगा तो आपको मैक्सिमम चार्ज देंगे। लेकिन हमें जहां तक जानकारी मिल रही है कि 20 अमीन होंगे एक ब्लॉक के अंदर में, 20 अमीन होंगे एक ब्लॉक के अंदर में। तो पाँच सौ चौंतीस लगभग ब्लॉक हैं, छोटा बड़ा सब मिलाकर के उसके अकॉर्डिंग देख लीजिए, कहीं छोटा ब्लॉक होगा तो 10 भी रहेगा और सबसे छोटा ब्लॉक होगा तो 5 भी होगा, तो उसके अनुसार स्ट्रक्चर तैयार करेंगे। लेकिन कानूनगो और बंदोबस्त पदाधिकारी एक एक ही रहेंगे। इसके साथ आपके एक लिपिक जो दिया जा रहा है, लिपिक का पद है, वो आपके डाटा एंट्री करने के लिए जो आप कलेक्ट करके डेटा देंगे वो हम आगे की क्लासों में बताएंगे क्या आप डाटा कलेक्ट करेंगे, जो कि आप किश्तवाड़ी के समय, खानापूर्ति के समय, जब नया अकाउंट खोलेंगे रैयतों का, तो ये सारा चीज। इसमें कितने लोग जान रहे हो रैयत किसको कहते हैं? एक टर्म है रैयत। आप सभी स्टूडेंटों से मेरी छोटी सी क्वेश्चन, रैयत कितने लोग जान रहे हो? यदि जान रहे हो तो यस लिखेंगे, नहीं जान रहे हो तो नो लिखेंगे। यदि आप लोग हमारी क्लास में हमारी आवाज़ क्लियर है तो आप बताएंगे। जो जान रहे हैं कि रैयत मैं जान रहा हूं तो यस लिखेंगे, जो नहीं जान रहे हैं वो नो लिखेंगे। रामाकांत सर, प्राइवेट जॉब कर रहा हूं, उसका एक्सपीरियंस लेगा, नहीं जानते हैं, नहीं पता सर। यस, अहमद जान रहे हैं, नो। चलिए मैक्सिमम लोग नो, नो नहीं जान रहे हैं। अब हम यहाँ थोड़ा सा चीज और चीज रख दें तो आगे बढ़ेंगे। रैयत, रैयत जो है ये उर्दू या फारसी का शब्द है। जो जमीन का मालिक हम लोग अपने आप को कहते हैं, हम लोग जमीन का मालिक नहीं होते हैं, हम लोग रेंट होल्डर होते हैं, इंग्लिश में उसको रेंट होल्डर कहते हैं। मालिक तो सरकार है, सरकार मतलब बिहार सरकार। सरकार जहां शब्द मैं प्रयोग करूं उससे अभिप्रेत है बिहार सरकार, केंद्र सरकार ना समझेंगे। मैं पूरे क्लास पीरियड में सरकार शब्द का कहीं भी यूज कर रहा हूं, इसका शब्द का मतलब होगा बिहार सरकार। तो मालिक पूरे लैंड का जो होगा वो बिहार सरकार होगा। और जितने जो जमीन आप कह रहे हैं कि ये सर जमीन मेरा है, लाखों लाख में मैं खरीदा हूं, ये है, वो आप एक रैयत हैं, उसका रेंट होल्डर है।
आ, ये राजीव राजीव रंजन का था कि सर पूर्वजों का जो जमीन जो था, जमीन होता था उसको कैसे लिखते लिखते तब, वो सब देखिए खतिहान के थ्रू है, वो सब जी क्लास में जब पढ़ाएंगे वो सारा चीज हम बताएंगे। जहां डीड की क्लास हम पढ़ा रहे हैं तो डीड के कितने स्क्रिप्ट्स हैं वहां भी मैं बताऊंगा। वो पुराने जो डीड हैं वो सेल डीड में क्या स्क्रिप्ट था, वर्तमान क्या है वो, प्लस किस जमीन का क्या टाइप्स था, कहाँ उसको देखा जाता था, कैसे उसको जानेंगे कि ये मेरा जमीन है, वो सब आप पूरी डिटेल से मैं क्लास में करूंगा। एक एक चीज, एक ही एक ही बार सब चीज पूछेंगे तो बड़ा दिक्कतें आ जाएगा, इसीलिए काफी इंटरेस्टिंग क्लास है ये, और ये हर एक लोगों की नॉलेज होनी चाहिए। ये जरूरी नहीं है कि हम सर्वे काम में जा रहे हैं तभी जरूरी है, एक एक चीज में बताऊंगा। ऐसा ऐसा चीज जब जान करके आपको काफी आश्चर्य होगा कि ये सब चीजें होता है और हमको जानकारी नहीं है। जब आप बिहार प्रदेश का, इस भारत का नागरिक हैं और सभी कोई लैंड होल्डर है, अपने मान लो कि वंशावली के तहत मेरे दादा परदादा का जमीन है, मैंने नहीं परचेज किया, लेकिन उसके उपभोग उपभोगी तो हैं। चलिए, सुमन आज तक गलतफहमी में थे कि हमारी है, नो, हम एक रेंट होल्डर हैं। सरकार जब चाहेगी हमारी जमीन को एक्वायर कर लेगी, हमें पैसा रिटर्न करेगी उसके मुआवजे के तहत और जमीन हैंड कर लेगा। या हम चाह करेंगे भी कहेंगे कि नहीं मैं अपना लैंड नहीं दे सकता हूं सरकार को, ये संभव नहीं है, सरकार ऑलरेडी मालिक है। चलिए, तो चीजें अब हम लोग देखेंगे। सॉरी, बिहार सर्वेक्षण कार्यालय जो गुलजार बाग है उसमें एक उप निदेशक का पोस्ट है, उसके बाद सहायक निदेशक राजस्व का पोस्ट है और एक सहायक निदेशक प्रशासन। ये इतने लोग मिलकर के गुलजार बाग कार्यालय को कंट्रोल करते हैं। और भी नीचे क्लर्क किरानी जितने भी हैं वो हैं, लेकिन ये स्ट्रक्चर जो है भू अभिलेख परिमाप निदेशालय का है और इतने लोगों से जरूरत आपको पड़ेगा। यदि आप कहीं अमीन के पद पर ज्वाइन करते हैं, आपको आदेश जिला से निकाल देंगे बंदोबस्त पदाधिकारी कि फलाने ब्लॉक फलाने शिविर के सभी अमीन कानूनगो को सूचित किया जाता है कि, है ना, बिहार सर्वेक्षण कार्यालय गुलजार बाग से इस एरिया जहां आप कार्यरत हैं वहां का आप मैप प्राप्त करके आए। मैप का भी कई प्रकार हैं, है ना, सीएस मैप है, रिविजनल मैप है और स्पेशल सर्वे मैप अभी बन गया है, वो सारा चीज। तो हम लोग जहां मैप की स्टडी करेंगे वहां इस चीजों को समझेंगे किसमें क्या डिफरेंसेस हैं और इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो इसके बारे में आपको जान लेना है कि ये गुलजार बाग में है और गुलजार बाग में जस्ट पॉलिटेक्निक कॉलेज जो पटना सात है उसके पीछे आप थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे तो ये भी चीज मैं जानकारी मैं आपको दे दूं, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी जो पॉलिटेक्निक कॉलेज है पटना सात उसके जस्ट पीछे ये ऑफिस है, वहां से आप कहीं का भी नक्शा निकाल सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट हम लोग देखें।
चकबंदी निदेशालय और प्रशासनिक संरचना, ये चकबंदी क्या है, आपने अखबार के माध्यम से या डायरेक्टरेट के प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से भी सुना होगा कि जैसे ही हमारा सर्वे का काम कंप्लीट हो जाएगा तो हम इन्हीं एम्प्लॉइयों के साथ चकबंदी का काम करेंगे। तो चकबंदी क्या है उसके बारे में भी हम लोग जानें, इसकी स्ट्रक्चर क्या है और इसमें कौन कौन लोग कंट्रोलिंग करेंगे, ये सारी चीजें। तो जो बच्चे ये कह रहे थे कि एक साल या दो साल हमको काम करके निकाल देगा, तो मैं प्रॉमिस के साथ कहता हूं आने वाले अगले दस साल तक ये निकाल नहीं पाएंगे। इतनी जटिल वर्क है, जब आप ग्राउंड पे जाएंगे, प्लॉट पे खड़ा होंगे और जब काम करना शुरू करेंगे तब कैसे समय निकलता चला जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। और ये जो बैठे ऊपर के पदाधिकारी हैं, हम किन्हीं को नहीं बोलेंगे, उन्होंने लक्ष्य निर्धारित किया है, तो अच्छी बातें हैं, लेकिन वहाँ जो पब्लिक स्तर पर इश्यूज हैं उसे भी सॉर्ट कराएं और जल्दी से जल्दी सर्वे कराएं। हमारी भी शुभकामना सरकार के साथ, आप लोगों के साथ, लेकिन काम बहुत सारा है, इतना जल्दी सॉर्ट नहीं होगा। तो इसके बाद जब हम लोग सर्वे प्रक्रिया समाप्त करेंगे तो चकबंदी प्रक्रिया में आएंगे। चकबंदी का मतलब है कुछ ऐसे प्लॉट्स जो हमारा यहाँ है या कोई आदमी है जिसके अलग दूसरे जिला में हो या दूसरे गांव में हो और एक ही जगह वो चाह रहे हैं कि अपनी प्लॉट को हम एक्वायर करके रख लें और उनका भी प्लॉट जो है एक साथ हो जाए, तो उस तरह की प्लॉट की चकबंदी की व्यवस्था है। इस पर भी हम लोग आएंगे तो थोड़ा टॉपिक बताएंगे चकबंदी पर। तो सो इसकी संरचना को हम लोग देख लें। चकबंदी निदेशालय है और एक क्षेत्रीय है। तो चकबंदी निदेशालय में निदेशक मुख्यालय होंगे, नीचे का एम्प्लॉय तो सेम ही आप लोग रहेंगे, इसमें कोई चेंज नहीं करना है। तो इन्होंने क्या करा कि चकबंदी निदेशालय डायरेक्टरेट एक बनाया, जो कि मैंने बताया उसके एक डायरेक्टर होंगे। जैसे कि भू परिमाप अभिलेख परिमाप का एक डायरेक्टर है, तो यहाँ चकबंदी निदेशालय मुख्यालय एक डायरेक्टर है। नेक्स्ट देखेंगे, जस्ट उसके उनके नीचे ज्वाइंट डायरेक्टर है, संयुक्त निदेशक, ज्वाइंट डायरेक्टर, उसके नीचे जस्ट डिप्टी डायरेक्टर है, उप निदेशक। ये इनकी स्ट्रक्चर चकबंदी निदेशालय का। इनकी क्षेत्रीय कार्य भी होगा। मान लो ये तो हो गया राज्य स्तरीय, लेकिन इनकी क्षेत्रीय कार्य भी होगा, तो क्षेत्रीय उपनिदेशक इन्होंने एक रखा है वहां भी। नेक्स्ट देखेंगे चकबंदी पदाधिकारी डायरेक्ट आ गए, उसके बाद सहायक चकबंदी पदाधिकारी हैं, वेरी सॉरी, ये लास्ट इनका स्ट्रक्चर है क्षेत्रीय कार्यालय में, तो यहां हम लोग जुड़ेंगे। अब इसके बाद एक बहुत महत्वपूर्ण है, बच्चे ने प्रश्न किया था कि सर मैं कानूनगो के पद पर ज्वाइन कर लूंगा तो क्या कानूनगो को समाप्त कर दिया जाएगा, क्या अमीन को समाप्त कर दिया जाएगा? बेटा इतना काम है कि आप लोग काम करके थक जाओगे, निकालने की बात तो भूल जाओ। एक तरह की परमानेंट इनकी करनी मजबूरी है। जितनी संख्या में आप लोग ज्वाइन कर रहे हो तो इतनी संख्या में किसी को निकाला नहीं जा सकता, एडजस्टमेंट करना ही पड़ेगा। लेकिन ये चीज़ें हम पब्लिकली डोमेन में आके नहीं बोल सकते क्योंकि ये सरकार के निर्णय के अगेंस्ट हो जाएगा। इसलिए मैं बहुत बच्चों को यूट्यूब पर जवाब इस चीज़ को नहीं दे पा रहा था। यूट्यूब पर चीज़ें बहुत पब्लिकली करने से मुझे परेशानी होती है। तो प्यारे बच्चे आप यहाँ से इस चीज़ों को देखें, जानें।
सो, अब एक और है भू अर्जन निदेशालय। भू अर्जन निदेशालय की प्रशासनिक संरचना। भू अर्जन निदेशालय की जरूरत है। जैसे अभी एक बच्चे ने कहा कि सर हम समझ रहे थे, सुमन का था कि अभी तक मेरा जमीन है, लेकिन जमीन तो सरकार की है, मैं एक रेंट होल्डर हूं, उनको रेंट पे कर रहा हूं और वो मुझे जमीन उसके लिए दिए हुए हैं, जोत के लिए, घर के लिए, सबके लिए। सो, अब भू अर्जन की जहां मामला है, सरकार यदि कोई संरचना, कोई स्ट्रक्चर, पुल, ब्रिज, नालिया, नाला या कल, ये कलवर्ट, रोड या institution, college, ITI, polytechnic college या मेडिकल कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज, जो भी खोलना चाह रही है, उसके लिए भू अर्जन की अब जरूरत है। उसके लिए भू अर्जन की संरचना स्ट्रक्चर बनाई गई। जमीन तो सभी रैयतों को दी हुई है, सरकार ने कुछ जगहों पर अपनी जमीन छोड़ रखी है जो सरकारी जमीन है। जब सरकारी जमीन के बारे में बताएंगे तो वहां भी बताएंगे, तो यहाँ इनकी जरूरत है। उस वर्तमान समय में वैल्यू क्या होगा, प्राइस क्या होगा, कौन निर्धारित करेगा, उसके लिए लोग होंगे। मान लीजिए कि सरकार की जमीन तो हम बरसों बरस से रखते आ रहे हैं, वर्तमान वैल्यू हमको नहीं मिलेगा तो हम कैसे छोड़ देंगे, नुकसान हो जाएगा। तो हमारा अनजस्टिस भी ना हो, मेरा अहित भी नहीं हो, उसके लिए सरकार ने यह रखा है भू अर्जन निदेशालय, जो कि कहीं जरूरत होता है तो इनकी सूचना होता है कि सरकार एक मेडिकल कॉलेज बनाने जा रही है, हमें वहां लैंड चाहिए 500 एकड़, 200 एकड़, 300 एकड़। सो शुभम राज, प्रमोशन की बातें अभी नहीं करेंगे, परमानेंट हो जाए उसकी बाद की चीजें हैं वो सब, वो अभी चीजें नहीं, अभी तो कंटिन्यू आप वर्क करें, आपकी मास ऑर्गेनाइजेशन काम करने लगे, फिर आप संगठित होंगे तो बाद की चीजें, लंबा संघर्ष चलता है अभी, ये बाद में करेंगे इस पर। सो, इसके दो कार्यालय हैं, एक निदेशालय स्तर पर जो कि राज्य स्तरीय होगा और एक क्षेत्रीय कार्यालय होगा। इसमें निदेशालय स्तर पर निदेशालय मुख्यालय होंगे, निदेशक मुख्यालय होंगे, जो डायरेक्टर जो होगा वो मुख्यालय में होंगे। नेक्स्ट उसका सहायक निदेशक होंगे जो असिस्टेंट डायरेक्टर होंगे, उनके जस्ट नीचे, उसके जस्ट नीचे आपका हो जाता है क्षेत्रीय कार्यालय। समाहर्ता मतलब यहाँ कलेक्ट्रेट का मेन रोल हो सकता है, मेन रोल जो डीएम डिसाइड करते हैं कि किस एरिया की जमीन हम हायर करके सरकार को कम पैसे में या जिनकी जरूरत है उनको हम दे सकते हैं। तो यहाँ समाहर्ता हो गए, उनके जस्ट नीचे अपर समाहर्ता हैं, उसके जस्ट नीचे जिला भू अर्जन पदाधिकारी हैं, जिला भू अर्जन पदाधिकारी हैं। अब देखिए जो कानूनगो साहब ज्वाइन करेंगे ना, उनका यहाँ भी बहुत बड़ा जगह है, जस्ट इनके नीचे कानूनगो, जस्ट इनके नीचे। तो ये स्ट्रक्चर जो हमारा है भू अर्जन निदेशालय प्रशासनिक संरचना के लिए ये कंप्लीट है। तो ये इतनी इतनी तरह की जो स्ट्रक्चर है भूमि एवं राजस्व विभाग का कार्य को संचालन कराने के लिए हर किसी की जिम्मेदारी और दायित्व निहित की गई है। इसके बाद हम लोग जब देखेंगे तो राजस्व सर्वे प्रशिक्षण संस्थान, ये बोध गया में कितने लोग आज से पहले जानते थे कि राजस्व सर्वे प्रशिक्षण संस्थान बोध गया में, कितने लोग बताना, हैंड रेज करना या यस या नो कुछ भी तो लोग, कितने लोग जानते थे ये प्रशिक्षण केंद्र जो है संस्थान आपका बोध गया में है, कितने लोग जानते थे?
रश्मि, या मेरी आवाज़ समझ में नहीं आ रहा है बेटा, आपको हिंदी समझ में नहीं आ रहा है और किन्हीं को कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो मुझे बताएं बेटा, लेकिन हिंदी सीखना पड़ेगा टेक्निकल टर्म को। चलिए थैंक यू नवेदिता, नो नहीं जान रहे थे। तो ये ट्रेनिंग स्कूल आपका जो सर्वे का है वो बोध गया में है। ट्रेनिंग स्कूल जो है सर्वे का वो बोध गया में है। अब इसमें दो पोस्ट हैं, एक प्राचार्य का, एक अनुदेशक इंस्ट्रक्टर जिसे कहते हैं। करीब करीब जितने टर्म्स हैं मैं इंग्लिश भी बोलते जा रहा हूँ साथ में, आप लोग नोट डाउन कर लेंगे इंस्ट्रक्टर का। अब ये हमारी आज की जो इंट्रोडक्टरी क्लास था ये पूरी संरचना आधारित जो, जो प्रशासनिक संरचना है उस पर था। हम लोग अगले क्लास जो हम लोग लेके आएंगे नेक्स्ट लेक्चर, नेक्स्ट लेक्चर हमारा होगा भू सर्वेक्षण से संबंधित महत्वपूर्ण तकनीकी शब्दावली एवं सामान्य अर्थ। पूरी क्लास को जानने और पढ़ने से पहले चंदन ओके नहीं जान रहे थे, thank you. Lal Krishna Advani ji, नाम तो बहुत अच्छा रखे हैं लाल कृष्ण आडवाणी, थैंक यू भाई। तो तो साइडलाइन में है लाल कृष्ण आडवाणी जी आप, लेकिन आ गए हैं मेरे साथ मैंने स्ट्रीम में, मजा आएगा यहाँ। सो, ये जो शब्दावली हैं भू सर्वेक्षण से संबंधित महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट टेक्निकल टर्म्स आपको जानना होगा। और ये उर्दू की भाषा है, फारसी भाषा है, अरबी भाषा है, हिंदी के क्लिष्ट शब्द है जिसे आपको याद रखना होगा। आ, सोल्जर इसका पीडीएफ दीजिएगा sir please. Okay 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 soldier, PDF भी सेंड कर देंगे। तो ये जो शब्दावली है करीब अढ़ाई तीन सौ के आसपास शब्दावली है। तो पांच नवंबर से हमारी जो क्लास स्टार्ट हो रहा है रेगुलर, सप्ताह में तीन दिन, फ्राइडे, सैटरडे और संडे को। बेटा ये शब्दावली अभी से पांच नवंबर तक आप याद कर लेना या तो समझ के रख लेना, क्योंकि ये पूरी क्लास में हम टर्म उन्हीं शब्द को करेंगे जिसे हमें पढ़ाने में भी सुविधा होगा और आपको समझ में आना चाहिए होता। क्योंकि आप जब काम करने जाएंगे, बिहार में बहुत हमारे बच्चे इसमें कह रहे हैं, आ, आसिफ हुसैन अमीन की पोस्टिंग सेम डिस्ट्रिक्ट में होगी क्या? ये कोई जरूरी नहीं है, डायरेक्टर डिसाइड करेंगे। आसिफ अमित सर डिप्लोमा में स्पेशलाइज्ड और सब्जेक्ट में क्या भरना है? यदि स्पेशलाइजेशन है, जैसे देखिए सब्जेक्ट Civil Engineering है तो एक हो गया, अब उसी में कोई रूरल टेक्नोलॉजी से है उनका स्पेशलाइजेशन है, रूरल इंजीनियरिंग है स्पेशलाइजेशन है, कंक्रीट टेक्नोलॉजी से सिविल में है वो स्पेशलाइजेशन है, तो वो स्पेशलाइजेशन है तो वो उनके लिए है बेटा, आपके लिए नहीं है। और रोहित का क्वेश्चन है नेक्स्ट क्लास कब होगा बता दो बेटा। कल तक मैं पटना में हूं, कल के बाद गांव निकल जाऊंगा, ये हमारी कोशिश है क्योंकि छठ पूजा भी है, हम कोशिश करेंगे कि कल ही आप लोगों को क्लास दे दें। लेकिन काफी डिमांड है बच्चों को कि सर कटअप पर वीडियो फाइनल कर दें, तो हम यदि कल ये क्लास को रोकेंगे तो कटअप वाली वीडियो आप लोग को अपडेट करेंगे। यदि ये क्लास आपकी कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि ये अढ़ाई तीन सौ वर्ड्स जो हैं हम आपके पीडीएफ में भी दे देंगे, जिसे आप अपने कॉपियों में नोट डाउन कर लीजिएगा और वो सब दिन के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। जैसे एक छोटा सा शब्द बोलते हैं, गांव के लोग, इसमें तो बहुत सारे बच्चे भी होंगे, मैं समझता हूँ शहर के अलावा भी। मेर एक शब्द है, मेर, कभी सुना आपने मेर? यस या नो? रमाकांत एक ग्रुप बना देते हैं, आरती नहीं मेर, मैं बोल रहा हूं मेर, नो। चलिए आर ई एस, सोल्जर ने बोला आर ई एस। आर ई मतलब जो एक जमीन से दूसरे जमीन को जो डिवाइड करने वाली पतली सी लाइन खींचते हैं उसी को मेर बोलते हैं। अब पूरे सर्वे पीरियड में आर ई आप कहीं टर्म नहीं मिलेगा ना लिख सकेंगे। सीमा आर ई, ठीक है, थैंक यू सीमा। और बांध बोल रहे हैं, बांध, बांध को मेर बोलते हैं, आसिफ, वेरी गुड। सो अब देखिए क्या है ये टर्म, अब इसकी पूरी सर्वे में आपको कहीं भी पेपर लिखेंगे, कागज लिखेंगे, आप आर ई नहीं लिख सकते, इंग्लिश कोई वर्ड नहीं है इसका, तो फिर पेपर का जो वर्क करेंगे ना आपको इसी में मेर लिखना ही पड़ेगा। तीसीमाना, ट्राइजेक्शन इंग्लिश में बोलते हैं, लेकिन जब भी आप पेपर वर्क करेंगे तीसीमाना ही लिखना पड़ेगा। ऐसे कई टेक्निकल टर्म्स हैं तो आपको प्लीज पढ़ना होगा, नहीं तो आप वर्क नहीं कर पाओगे, बहुत मुश्किल हो जाएगा। हम यहाँ कोशिश करेंगे कि उसकी इंग्लिश ट्रांसलेट वर्जन बताते जाएं, जो आप नॉलेज में रखो, आप नोट डाउन कर लेना। विकास विश्वकर्मा। तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में बहुत जल्द मिलेंगे। कोशिश मैं करूंगा कि आपकी एक शब्दावली पर क्लास बना दूं कि पांच नवंबर से जो क्लास हम लोग पढ़ाएं, जिसे एक बार आप पढ़ के रहेंगे तो काफी मजा आने वाला है और इंजॉय के साथ भी पढ़ेंगे हर जगह पर, जहां जहां हिंदी में रमाकांत हिंदी में दनेरी या कुछ बोलते हैं, और बहुत सारा शब्द है। तो क्या है ना कि ये सब शब्द आपको जानना होगा, यदि आपकी नॉलेज नहीं होगा तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा काम करना। तो मैं समझता हूँ कि आज की क्लास आप लोगों को काफी अच्छा लगा होगा, और क्लास से संबंधित थोड़ा अपडेट कर दें कि जो भी बच्चे आपके संपर्क में हैं, जानकारी में हैं, तो उन्हें भी आप अपने क्लास से संबंधित बताएं कि क्या चीज़ें यहाँ हैं और कितनी इंपॉर्टेंट है आपको जाना एक एक चीज़ों को, तो उन्हें भी सूचना दें आप। और सारी चीज़ें मैंने पाँच नवंबर तक के लिए प्राइस को होल्ड करके रखा है अपने मैनेजमेंट से, और ये प्राइस ऑफर जो है पंद्रह सौ उनचास पाँच नवंबर तक ही रहेगा प्यारे बच्चे। तो गुड नाइट सोल्जर। तो आप अपने दोस्तों से भी इसे शेयर करके बता सकेंगे, और जो ज्वाइन इंटरेस्टेड हैं क्लास हमसे सीखना चाह रहे हैं सारे चीज़ें, क्या क्या चीज़ें पढ़ना है सर्वे से संबंधित, ये पूरा चीज़ें एक एक चीज़ करके हम लोग पढ़ेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण होगा प्रपत्र अध्ययन, ये पूरे हिंदुस्तान में कोई नहीं बताएगा। एक एक प्रपत्र इतनी प्रॉब्लम है बच्चों को भरना और समझना बड़ा दिक्कत होगा, तो ये भी चीज़ें बताएंगे, लैंड वैल्यू के बारे में भी हम लोग सीखेंगे। तो सारा चीज़ क्लास कोशिश हमारा होगा कि मैक्सिमम क्लास को हम लोग लाइव में ही पढ़ें, मजा आएगा, आपके प्रश्न भी सुनते जाएंगे और जवाब भी देते जाएंगे। और रिकॉर्डेड क्लास भी उपलब्ध रहेगा और कोर्स की एक्सपायरी जो है हमारा 31 मार्च 2025 तक रहेगा। तो इस सारी चीज़ की जानकारी यथावत मैं दे चुका हूँ। संस्थान की एड्रेस है, कोई आना चाहता है तो यहाँ आ सकता है, हमसे कोई जुड़ना चाहता है, कॉन्टैक्ट करना चाहता है, वो बच्चे हमसे यहाँ मोबाइल पे भी जुड़ सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं। मैं समझता हूँ कि आज की क्लास हम लोगों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहा है। और next class, good night Rashmi और सोनू, पीडीएफ हम उपलब्ध करा देंगे सर, आपके ग्रुप बना दीजिए, ठीक है, वेरी गुड। आपके इसी चैट सेक्शन में जो कल आपको मैंने मैसेज किया था वहीं पर आपको ग्रुप का लिंक हम सेंड कर देंगे, ज्वाइन कर लेंगे। आपसे रिक्वेस्ट होगा कि उस ग्रुप की लिंक को दूसरे दोस्तों से शेयर नहीं करें। वेरीफाई में पकड़े जाने की स्थिति में क्लास से आप भी निकाल दिया जाएगा और उनको भी निकाल दिया जाएगा। और शिवम शंकर कुमार है, मेरा सर मेरा चौहत्तर पॉइंट टू परसेंट बनता है, ईबीसी से हो जाएगा, संभावना उम्मीद रखिए। कल हम और चीज एक्सरसाइज करके कंफर्म बताएंगे। चलिए विकास, तो मैं समझता हूं कि क्लास पूरी कंप्लीट। आज की जो इंफॉर्मेशन था हमारा बच्चों की तरफ से स्पेशल रिक्वेस्ट था कि स्ट्रक्चर पर से डिटेल बनाइए, हमारी क्या स्ट्रक्चर है, तो हम लोग बेहतर करेंगे। क्लास अगर छूट जाए तो हम कैसे पढ़ेंगे? गुड नाइट सर जी। हाँ, आपकी रिकॉर्डेड मोड में क्लास रहेगा। कल आठ है, नौ बजे तक स्टार्ट करने का कोशिश कीजिए। हम कोशिश करेंगे आर्यन कि हम आठ बजे ही कल आ जाएं। हमारी प्रयास आपके लिए आर्यन होगा कि आठ बजे ही हम आ जाएं, क्योंकि क्लासेस समाप्त हो रहा है चार नवंबर तक, बच्चों का एग्जाम जैसे शुरू हो जाएगा, इसीलिए मैंने पाँच नवंबर से आप लोग को क्लास को रखा है। शुभ रात्रि राहुल, सभी को गुड नाइट और फिर मिलते हैं कल की क्लास में। Thank you.